After complete thrashing of KKR, मतलब जिसमें लपेट के समेट दिया चौरासी पचासी रनों पर, आप एक टीम से जो 10 में उस टाइम तक 7 मैच जीत चुकी है उससे क्या उम्मीद रखते हो? वो मतलब फाड़ के सेमीफाइनल में पहुंचेगी, फाइनल में पहुंचेगी, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस, कांटे की टक्कर होगी और आईपीएल जीत सकती है, इस सीजन का लीग टाइटल जीत सकती है, जो कि कभी नहीं हुआ है अभी तक। RCB इस साल कर सकती है। ठीक है, इंडिया के शायद ग्राउंड पे नहीं हो पाया, बाहर जाके, बाहर जाके अपना झंडा लहरा सकती है। लेकिन हुआ क्या, लगातार 3 मैचेस, जिसमें कि एक मुंबई इंडियंस है, वो एक काफ़ी कंसिस्टेंट टीम है, टफ टीम है, तो उसके बारे में ज़्यादा नहीं बोलेंगे कि वो मैच जीतना ही चाहिए था। ठीक है, दोनों टीम चाहती है और बाकी टीम्स अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहे हैं किसी को, लेकिन बाकी टीम्स इस सीज़न पहले के मुताबिक, अपने पहले के सीजन्स और पहले के आईपीएल्स के मुताबिक काफ़ी कमज़ोर है, लिटरली कमज़ोर है, ये चीज़ मानना पड़ेगा। एक चेन्नई और हैदराबाद के फैंस भी मानेंगे, उन दोनों में से एटलीस्ट किसी एक को तो हराना चाहिए था, पर नहीं, हम लोग इन 3 मैचेस के बाद अब आज का मैच जीतना हमारे लिए ज़रूरी है, जो कि होना नहीं चाहिए था। हम लोग को पहले क्वालिफाई करना है, वो क्यों हम लोग के आगे नाम के आगे पहले लग जाना चाहिए था, वो लगा नहीं। आज का मैच दिल्ली से, जो कि एक बहुत ही बढ़िया टीम है इस बार, हालांकि उनका भी लास्ट 3-4 मैचेस का परफॉर्मेंस हमारे ही बराबरी का है, पहले भी स्टार्टिंग से शायद वो लोग हमसे ही, हम लोगों से ही बराबरी कर रहे हैं। दिल्ली की टीम मतलब लगातार जीत रहे थे तो हम लोग भी जीत रहे थे, हम लोग लगातार हार रहे हैं तो वो लोग भी हमारा साथ दे रहे हैं, वैसा का मतलब है। तो आज का मैच तगड़ा मैच होने वाला है और आज अगर हम लोग बाय the way ऐसा नहीं हो, उम्मीद करते हैं कि ये सादापन नहीं हो, मेरी आवाज़ में, मेरे चेहरे पे ये सादापन नहीं हो जब अगली बार वीडियो बनाएं, कुछ हरियाली हो, आज बेंगलोर मैच जीते। अगर आज by the way Bangalore match हार गई तो आगे के 2 मैचेस यानी हैदराबाद और हैदराबाद वाले मैच पे नज़र रहेगा कि वो जीतती है या हारती है, या फिर आज हम लोग 20 रन से ज़्यादा से नहीं हारे, इस टाइप का कुछ कॉम्बिनेशन बनेगा नेट रन रेट का। तो चलिए बात करते हैं, 3 मैचेस में मतलब इतना घटिया खेल रही थी टीम कि मतलब कुछ बनाने का ही, वीडियो बनाने का मन ही नहीं कर रहा था लिटरली, क्या बनाए, मतलब सिर्फ बुराई ही बुराई नज़र आ रहा था। अब जैसे कि एक बात, एक यंग प्लेयर को जब आप कंसिस्टेंटली जीत रहे हो या फिर किसी वीक टीम से खेल रहे हो तो एक यंग प्लेयर को आप मौके देना चाहते हो, आप चांसेस देना चाहते हो, आप उसको एक प्लेटफॉर्म देना चाहते हो कि वो परफॉर्म करे, वो दिखाए, वो टीम में फाइट करे, मतलब अपना एक जगह बनाने के लिए वो फाइट करे, वो फाइट के लिए एक उसको चांस देना चाहते हो। लेकिन आप चांस किसको दे रहे हो? थर्टी सेवन, थर्टी सिक्स जो भी ईयर्स के डेल स्टेन को, जिनको मौके देने की ज़रूरत नहीं, वो अपना एक नाम बना चुके हैं, अब उनकी ज़रूरत नहीं थी। क्यों उनकी ज़रूरत होगी? आप 84 पे ऑल आउट करके आ रहे हो या फिर जितने भी विकेट गिरा के आ रहे हो, आपका बॉलिंग लाइनअप बहुत ही बिंदास है, मतलब ज़बरदस्त है, फाड़ बॉलिंग लाइनअप है, कत्ल है। उसके बाद आप एक बूढ़े टट्टे को ला रहे हो, क्यों? सबसे पहला तो ये। और उसके बाद आप एक जो पॉजिटिव चेंज हुआ है उसके बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे। पॉजिटिव चेंज हुआ था, फिंच को हटा के, बूढ़े बबल गम खाने वाले फिंच को हटा के जोशुआ फिलिप को लाके एक बैलेंस बनाया गया टीम में, और वो बहुत अच्छा काम कर रहा है, वर्क कर रहा है। वो एक बहुत ही पॉजिटिव चेंज था। वो चेंज अगर हम लोग फाइनल तक रहते हैं तो वो फाइनल तक रहे, ये चीज़ हम उम्मीद करते हैं। साथ ही साथ विराट कोहली और एबी डिविलियर्स अंडर परफॉर्म कर रहे हैं पिछले तीन मैच से। स्पेशली विराट कोहली, जैसी जैसा उनका नाम है वैसी परफॉर्मेंसेज नहीं आ रही है। उनका एक एक फिगर है, वो एक रिलायबल फिगर है, टीम को अपलिफ्ट करते हैं, टीम को वो अपने दम पे उठा सकते हैं, सिंगल हैंडेडली मैच विनर हैं, किंग कोहली उनका नाम है, तो उनको उस लिहाज से परफॉर्म करना चाहिए। उस वो परफॉर्मेंस की उम्मीद कर रहे हैं, वो परफॉर्मेंस की हम सभी उम्मीद कर रहे हैं। और उम्मीद है कि आज इस कांटे की टक्कर और एक नॉकआउट मैच में वो परफॉर्म करेंगे। वो बोला जाता है ना, मतलब form is temporary but class is permanent. तो कोहली क्लासी पर्सन हैं, ये हम सभी जानते हैं। तो आज कोहली और डिविलियर्स से काफ़ी उम्मीद रहेगी। इसके साथ साथ अगर आपको मेरे साथ छठे या सातवें वीडियो आपने मेरा देखा होगा तो उसमें मैंने बोला था कि Morris is not a world class player. Morris एक अच्छे प्लेयर है, is a good pinch hitter, he can bowl good bouncers, yorkers हैं, स्लोअर वंस है, एक अच्छे तेज बॉलर के गुण हैं उनमें, लेकिन वो वर्ल्ड क्लास नहीं, वो कंसिस्टेंट नहीं है। वो ऐसा नहीं है कि वो पूरा आईपीएल अपने ऊपर लेके चले जाएंगे। हुआ वही, तीन चार मैचेस में उन्होंने फाड़ परफॉर्मेंस दी, लेकिन उसके बाद कंसिस्टेंटली ख़राब परफॉर्मेंस, कंसिस्टेंटली बिल्कुल अनरियलिस्टिक, उनके पिछले चार मैचेस को देखते हुए बिल्कुल अनरियलिस्टिक बैड परफॉर्मेंसेस वो दिए जा रहे हैं। और आज की ड्रीम इलेवन में आप क्रिस मॉरिस को तो लीजिएगा ही मत, और ड्रीम इलेवन की एक अच्छी टीम चाहिए तो आप नीचे इंस्टाग्राम का लिंक होगा, वहाँ पे आप जाके फॉलो कर लो। आपको पाँच मिनट या चार मिनट पहले आपको ड्रीम इलेवन का टीम मिल जाएगा मैच स्टार्ट होने से पहले, तो उस टाइम पे आप कनेक्ट रहिएगा, वहाँ पे आपको एक बहुत बढ़िया सा टीम देंगे। साथ ही साथ अब अगर बात की जाए एक दो और कुछ निगेटिव चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि तीन मैच अगर आप लगातार इन्हें ट्रॉट हारते हो तो उसके बाद पॉजिटिव चीज़ें कम ही होती है। एक पॉजिटिव चीज़ थी जिसके बारे में मैंने बात की, अब अगर कुछ और निगेटिव चीज़ तो गुरकीरत सिंह मान, गुरकीरत सिंह मान का इस टीम में क्या रोल है? वो बैट्समैन है, वो two down three down one down, कहाँ पर वो बैटिंग करते हैं? डिविलियर्स या विराट कोहली जब मतलब टू डाउन के बाद वाशिंगटन सुंदर आते हैं, अगर शिवम दुबे रहे तो शिवम दुबे आते हैं, अगर मैच सोलह पंद्रह ओवर क्रॉस कर चुका है, दो विकेट या तीन विकेट उस टाइम गिरा तो क्रिस मॉरिस आएंगे। तो गुरकीरत सिंह मान का क्या रोल है? कोई रोल नहीं है उनका। अगर आप 85 वाला जो चेस कर रही थी RCB, अगर वो मैच आप देखोगे तो वहां पर क्या किया था गुरकीरत सिंह, इतना लाइटली लेके खेल रहे थे। वो मैच था उनको परफॉर्म करके दिखाने का कि अगर उनको ऊपर भेजा जाए तो वो क्या कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया, मतलब कुछ भी नहीं। वो इसको एक होता है ना कि मतलब फ्री का चीज़ सस, मतलब सस्ते का चीज़ हल्के में लेने वाली बात, वैसा काम कर रहे थे। कोई रीज़न ही नहीं था कि वो वैसा करते, लेकिन वो ज़बरदस्ती इतना लाइटली खेल रहे थे। बहुत ही बेकार गंदा एटीट्यूड है। उनको सीरियसली उस मैच में परफॉर्म करना चाहिए था, उनको अपॉर्चुनिटी मिला था, उनको उन्होंने परफॉर्मेंस नहीं किया। उसके बाद मतलब 20-25 रन मारे थे, कोई ये नहीं था वो मैच में, ठीक है, उनको और ज़्यादा मारना चाहिए था, मतलब अच्छा एक अच्छा खेल दिखाना चाहिए था। वो मिस टाइम कर रहे थे, शॉट्स को गलत जगह प्लेस नहीं कर रहे, मतलब कुछ भी एक पॉजिटिव जो होता है बैटिंग का, एक पॉजिटिव निकालना, वो पॉजिटिव नहीं निकला था उनका। उसके बाद अब पिछले तीन मैचेस में उन्होंने उनको लगातार बैटिंग की बैटिंग का मौका मिला। वो सारे बैटिंग के जो मौके मिले हैं उनमें वो पता है कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। वो पेटीएम में एक ऐड आता है ना, वो लड़की जूता चुराती है, उसके बाद वो लड़का बोलता है ना कि मतलब पैसे ट्रांसफ़र वाली बात, केवाईसी वगैरह वाली, तो उसमें क्या होता है ना, वो एक साइड में उसकी जो दुल्हन रहती है, उसका अब उसका बताओ तो क्या काम है उसका, उस ऐड में कुछ भी काम नहीं है उसका। उस ऐड में बस यही काम है कि वो खड़ा रहती है, वो खड़ी रहती है, तो वो खड़ी रहती है। बस उसी तरह से गुरकीरत सिंह मान इस टीम में खड़े हैं और इनका कोई भी काम नहीं है। लिटरली ये यूजलेस है। He is just ten plus one. ये ग्यारह में नहीं है, ये टीम ग्यारह में नहीं है, ये दस खिलाड़ी हैं और एक गुरकीरत सिंह मान है जो कि टीम पे बोझ है। Is a liability in this team. आप इसके जगह किसी ऑलराउंडर को या किसी एक्सप्लोसिव मतलब माने हुए पिंच हिटर को आप ट्राई कर सकते हो, जो पिंच हिटिंग करते हैं, जो हार्ड हिटर हैं, आप उनको ट्राई कर सकते हो, वो ज़्यादा बेटर है। He is just not needed. AB de Villiers आते हैं तो वो आते के साथ शॉट नहीं खेलते हैं, डिविलियर विराट कोहली आते के साथ शॉट्स नहीं खेलते हैं। तो दो एक जो एक प्लेटफॉर्म तैयार करने वाले बैट्समैन हैं, वो दो हैं हमारे पास। देवदत्त पडिक्कल भी मतलब कोई ऐसा अनकंसिस्टेंट खिलाड़ी नहीं है कि वो आते हैं आउट हो जाते हैं, नहीं, वो कंसिस्टेंट खिलाड़ी हैं, वो थर्टी फोर्टीज अपना देते हैं। तो गुरकीरत सिंह मान का इस हिसाब से कोई जगह नहीं बनता है, उनको हटाना चाहिए। और फाइनली नवदीप सैनी अगर एक रिलायबल फास्ट बॉलर RCB में है तो वो नवदीप सैनी है। मतलब लिटरली दो सीजन से नवदीप सैनी जैसा बॉलर RCB में नहीं था, ना उमेश यादव है, ना मतलब इसरू उदाना या जो भी, मतलब कोई भी नवदीप सैनी के कंपैरिजन वाला नहीं था, वो ही वही थे, लिटरली वही थे। और इस साल उनका परफॉर्मेंस, मतलब इस साल नहीं, पिछले तीन मैचेस में उनका परफॉर्मेंस इतना ज़्यादा बुरा जा रहा है कि एक टाइम को उनको ऐसा लग रहा है कि ड्रीम इलेवन से ड्रॉप कर दे रहा हूँ मैं। पिछले मैच में मैंने उसको ड्रॉप कर दिया था। बेकार परफॉर्मेंस हो रहा है यार, आपसे बहुत उम्मीदें हैं नवदीप सैनी से, मतलब उनको परफॉर्म करना ज़रूरी है। ठीक है, फिर इसी के साथ और इंस्टाग्राम वाले लिंक को फॉलो करना मत भूलिएगा, वहाँ पे आपको ड्रीम इलेवन भी बहुत अच्छी सी टीम मिल जाएगी। और अगली बार जब इस खतरनाक मैच के बाद हम लोग मिलेंगे तो उम्मीद करते हैं कि मेरे चेहरे पर बहुत सारी हरियाली हो, वीडियो हरा भरा हो। आज पता है कि ब्लैक एंड वाइट करना पड़ा क्योंकि मूड ही ऐसा सैड यार, तीन मैच लगातार नहीं हारने चाहिए थे, मतलब इस तरह से कौन हारता है, इस तरह से कौन हारता है। चलिए फिर ठीक है, उम्मीद के साथ साइनिंग ऑफ। बाय।
ये साढ़े ग्यारह मिनट का बना दीजिए।